Hello and welcome my dear soul family. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग होने वाली है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल, क्योंकि आज की रीडिंग में हम देखने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त आपके पर्सन की क्या एनर्जी है, क्या सोच रहे हैं वो आपके बारे में। अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को SCBRIBE करके BELL ICON दबाकर उस पर ALL पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपसे एक भी वीडियो जो है मिस ना हो। आइए शुरू करते हैं एंजल्स का नाम लेके। सबसे पहले एंजल्स को thank you बोलेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पर्सन की क्या करंट एनर्जी है, क्या करंट फीलिंग्स है। एक कार्ड नीचे गिर गया है, thank you. पहला कार्ड यहाँ पे आ गया है फॉरगिवनेस। अपने पर्सन का नाम लेते रहिए, आपके मन में जो सवाल है वो पूछते रहिए, अपने पर्सन का नाम लेते रहिए। Okay, it's up to you. यहाँ पे कार्ड आ गया है ask your, it's up to you, ask your angels, it's up to you, ask your angels within the next few months. और यहाँ पे कार्ड आ गया है वेट, ठीक है, वेट करने की ज़रूरत है। और यहाँ पे कार्ड आ गया है आने वाले कुछ महीनों में। जो भी आपका सवाल था, सबसे पहले यहाँ पे आया है card it's up to you, जिसका मतलब आप समझ रहे हैं, इसका मतलब साफ है, आपको ये बोला गया है जो भी चीज़ आप चाह रहे हैं, ठीक है, उसके लिए आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। ये जो टाइम है आपके लिए, पिछले साल के, मतलब इस करंट साल के 2021 के कुछ जो दिन बचे हुए हैं और आने वाला जो पूरा साल है, आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रीशियस है, आपके लिए बहुत ज़्यादा बहुमूल्य है। इस साल में या आने वाले कुछ दिनों में आपके लिए इतने ज़्यादा पावरफुल चेंजेस जो है आपकी राह में वेट कर रहे हैं जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की थी। Everything is working in your favour. मुझे ऐसा लगता है बीते कुछ समय में आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा झड़ जंजालें आई हैं, बहुत ज़्यादा दुख भरा रहा है, बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो रुकी है किसी ना किसी वजह से। हो सकता है आपकी कामों में रुकावट आई हो, हो सकता है आपकी लव लाइफ बहुत ज़्यादा ख़राब रही हो, रफ़ पैचेस रहे हो, हो सकता है बस आप अपने पर्सन का इंतज़ार ही करते रह गए हो लेकिन कुछ भी अभी तक ठीक नहीं हुआ हो। तो आपका ना थोड़ा बहुत जो भरोसा है ना वो डगमगाने लगा है। आपको लग रहा है जिस चीज़ के लिए मैंने इतना इंतज़ार किया वो सही में मेरे लिए होगा? तो उसका आंसर है within the next few months. देखिए, जब जो चीज़ होनी होती है ना, होनी को कोई नहीं टाल सकता, और होता भी इसीलिए है क्योंकि ये आपका टाइम होता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे कहा है within the next few months आपके लिए इतनी ज़्यादा पॉजिटिविटी लाने वाले हैं। हो सकता है कि आपको ना बहुत ज़्यादा आध्यात्मिकता में बहुत ज़्यादा विश्वास हो, यानी कि आप मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर या फिर गुरुद्वारा जाना पसंद करते हो, तो प्लीज़ अपना भरोसा रखिए, क्योंकि ये सारी जो प्लेसेस है वो इतनी डिवाइन प्लेसेस है जहाँ जाके एक बार आप चले जाएं आपके एक बार कदम अगर उस धरती को, उस, उस भूमि पे अगर एक बार पहुंच जाए, स्पर्श कर ले उस भूमि को, तो आपकी सारी चिंताएं, आपकी सारे पाप धुल जाते हैं, आपका कर्म ठीक हो जाता है। इसी तरीके से यहाँ पे कार्ड है आस्क योर एंजल्स। अगर आप अपनी लव लाइफ को लेके परेशान हैं, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके पर्सन मैसेज नहीं करते, आपको कॉल नहीं करते, आपकी बात नहीं समझते और आपको तवज्जो नहीं देते, तो ध्यान रखिएगा कि जो आपकी एंजल्स हैं ना, जब आपको कोई नहीं देख रहा होता, इस समय जब आप वीडियो देख रहे हैं, आपके एंजल्स आपको बखूबी देख रहे हैं, वो आपकी स्ट्रगल को देख रहे हैं, वो आपकी मेहनत को देख रहे हैं, आपकी लॉयलिटी को देख रहे हैं। तो इसीलिए वो कहना चाहते हैं वेट, वेट करो बच्चे, I am with you. वो इसीलिए बोलते हैं कि इंतज़ार करो, सब्र का फल मीठा होता है और वो हमेशा आपके साथ हैं। वो हमेशा आपके साथ है इसीलिए क्योंकि आपने कभी भी किसी का बुरा नहीं किया, आपने सिर्फ प्यार किया और जिससे भी प्यार किया उसके साथ आपने कभी भी धोखाधड़ी या फिर पूरा साथ निभाया है, धोखाधड़ी तो कभी की भी नहीं है। तो इस वजह से आपको अपने कर्मों का फल ज़रूर मिलेगा और उनको उनके कर्मों का फल मिल रहा है। उन्होंने जो चीज़ की है, ठीक है, इट्स अप टू यू. उंगली आपकी ओर आ रही है, इट्स अप टू यू. आप उसको पॉजिटिविटी लीजिए, ठीक है। जब तक वो गए हैं आपको छोड़ के, सोचिए अगर आज आप उनको छोड़ के गए होते तो आपको कैसा लग रहा होता, आपको बहुत बुरा लग रहा होता, आपको बहुत रिग्रेट हो रहा होता, आपको लग रहा होता मुझे जाके उनसे बात करनी है, मुझे माफ़ी मांगनी है। वही सारी चीज़ उनके साथ हो रही है। तो इट्स अप टू यू. आप इसे एक ब्लेसिंग्स की तरह लीजिए। जिस तरीके से वो गए हैं ना, घूम फिर के लौटना उनको आपके पास ही है, घूम फिर के आना उनको आपके पास ही है। आपसे वो फॉरगिवनेस चाहते हैं इसी वजह से, क्योंकि उनको ना इस बात का बिल्कुल रियलाइजेशन है कि उन्होंने ना एक ऐसे इंसान को प्यार कर दिया या फिर एक ऐसे इंसान को खो दिया जो हमेशा उनके साथ देगा, जो हमेशा उनके साथ रहेगा, जो हमेशा उनसे प्यार करेगा। तो ऐसे इंसान को खोना बहुत ज़्यादा बड़ा लॉस होता है। आपके इंटेंशन सही थे, आपके इंटेंशंस प्योर थे, है ना। तो उनका जो लॉस है आपके लॉस से कई ज़्यादा गुना बड़ा है। इस बात को मानिए आप, इस बात पे भरोसा रखिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू वीडियो का लिंक आ गया है, अभी अभी अपलोड कर दिया वीडियो, आप सभी को जाके देखनी है, कोई भी उसको मिस ना करे, क्योंकि आपके लिए वहाँ वेट कर रहा है एक बहुत ही तरोताज़ा सा सरप्राइज़, वो भी आपकी सरप्राइज़ टॉपिक पे रीडिंग जो है आ गई है, उसको जाके ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। अब जानने की कोशिश करते हैं आपके पर्सन के मन में एग्जैक्टली चल क्या रहा है आपको लेके, ठीक है। अपने पर्सन का नाम लेते रहिए। आपका जो सब्र है वो ज़रूर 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 आपके लिए बहुत अच्छे फल लेके आएगा, क्योंकि पॉजिटिविटी का कार्ड इतना ज़्यादा दिख रहा है ना। 2021 फिफ्थ चक्र आर्केंजल गैब्रियल, देख लीजिए, फॉरगिवनेस वाला कार्ड आया है और यहाँ पे साफ पता चल रहा है आपके पर्सन का जो थ्रोट चक्र है वो ब्लॉक्ड है। इसका मतलब ये है आप उनसे बात करने का इंतज़ार कर रहे हैं और वो आपसे बात करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे। देखा, आगे आओगे समझ में, विमेन होल्डिंग अ कॉइन।
जब तक वो आपकी लाइफ में दोबारा एंट्री नहीं लग नहीं लेते तब तक आप बहुत ज़्यादा खुद पर ध्यान देने की कोशिश कर रहे हैं, ये मुझे दिखाई दे रहा है। जितनी भी मेरी डिवाइन फेमिनिन है या डिवाइन मैस्कुलिन है, जिनके पार्टनर उनको एकदम से छोड़ के गायब हो गए हैं, बिल्कुल भूतिया तरीके से उन्होंने घोस्टिंग कर दी है, उनके लिए मैं देख रही हूँ बहुत ज़्यादा क्रूशियल टाइम था और उन्होंने अपने टाइम को बहुत अच्छे तरीके से यूज़ किया है, बर्बाद नहीं होने दिया है और अपनी मेहनत से आपने अपना करियर जो है संवार लिया है। उसके लिए आपकी लाइफ में बहुत सारा मनी और फाइनेंशियल अबंडेंस आपके रास्ते में आते हुए मुझे नज़र आ रही है। अटैचमेंट, लेकिन देख लीजिए ये क्या हो रहा है, ये बताइए। आप आगे तो बढ़ रहे हैं लेकिन आप कहीं ना कहीं पास्ट की जो एक जंजीर है उसमें बंधे हुए हैं, वो चीज़ आपको आगे नहीं बढ़ने दे रही। तो मुझे ऐसा लगता है आपको ना अपने आप को उस जंजीर से आज़ाद करने की ज़रूरत है। जब आप अपनी पुरानी जंजीर को खोल कर नई की ओर बढ़ेंगे तभी तो आप दोनों के बीच में एक नई शुरुआत होगी। या क्या आप ऐसे चाहते हैं कि जो आपका रिश्ता टॉक्सिक था वही टॉक्सिसिटी वापस आ जाए, या फिर लाख गुना ज़्यादा जो है अच्छा हो जाए? देखिए पेशेंस, यहाँ पे फिर से पेशेंस का कार्ड आया है, जिसका मतलब ये है कि आपको ना किसी भी हालत पर अपना पेशेंस नहीं खोना है। किसी भी हालत पर नेक्स्ट फ्यू मंथ्स से आपकी जो लाइफ में जो चेंजेस आने वाले हैं वो चेंजेस देखने के लिए, वो चेंजेस महसूस करने के लिए आपको कहीं ना कहीं इस अटैचमेंट से अपने आप को दूर करके अपने पेशेंस को बनाए रखना है, अपनी हिम्मत को नहीं खोना है। देखिए उम्मीद पर तो दुनिया कायम है। आपके एंजल जो आपको 24 घंटे देख रहे हैं, एटलीस्ट उनकी इज्जत रख लीजिए, उन पर भरोसा रख लीजिए। एक भरोसा ही ऐसी चीज़ है जो आपको बहुत आगे तक लेके जाती है। एक बात बताऊं आपको, जब आप प्यार करते हैं ना तब आप इतने ज़्यादा ताकतवर हो जाते हैं, आपको जो प्यार है ना वो आपको ताकत देता है कोई चीज़ देखने का, कोई चीज़ झेलने का। इसलिए तो इतना सारा कुछ होने के बाद भी आपकी दिल में एक लौ अभी भी जग रही है, जल रही है कि क्या पता मेरे पर्सन मेरे पास वापस आ जाए। और मैं बस इतना ही चाहता हूँ या चाहती हूँ कि मेरे पर्सन आकर मुझे एक बार प्यार से गले लगा ले और मेरे प्यार को समझें, है ना, इतना ही तो चाहते हैं। तो यह आपकी शक्ति ही है, यह आपकी प्यार की ताकत ही है जो अभी तक आप दोनों के अंदर एक दूसरे के लिए जो वो स्पार्क है वो अभी तक जलाए रख रहा है। देखते हैं आपके पर्सन की तरफ से क्या मैसेजेस है। फ्रेंडली, फ्रेंडलीनेस, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है अभी बीते हुए कुछ समय में आपकी लाइफ में जो ट्रांसफॉर्मेशन आया है या फिर आपने अपनी कोई न्यू जर्नी को स्टार्ट किया है, वहाँ पे आपके बहुत सारे दोस्त बने हैं, ठीक है, और ऐसे दोस्त बने हैं जिनके साथ आपका कनेक्शन अच्छा बैठ रहा है और आपको ऐसा लग भी रहा है कि नहीं मुझे इनके साथ बना के रखनी है क्योंकि मुझे लगता है ये लोग मेरे थोड़े से रियल हैं, है ना, आपको ऐसा लग रहा होगा। कुछ दोस्त आपके नए बने हैं और आपके साथ जो है वो बहुत अच्छी तरीके से कनेक्शन फील कर रहे हैं, आपको सपोर्ट भी कर रहे हैं। वर्च्यू, आप कहीं पे भी जाएं ना, आप हमेशा ऑनेस्ट रहते हैं और किसी के भी साथ कभी भी धोखाधड़ी करने की कोशिश नहीं करते। यहाँ पे एक मैसेज आया है, कि जहाँ कहीं भी है ना आपके पर्सन आपको देखने की कोशिश कर रहे हैं और जब जब वो आपको देखते हैं ना उनके दिल में ना एक एक उम्मीद सी जागती है कि मुझे इस पर्सन को अपना बनाना है, मुझे किसी भी हालत में इनको अपनी लाइफ में दोबारा से लाना है। क्योंकि जब भी वो आपके बारे में सोचते हैं तो उनको वो पल याद आते हैं जो उन्होंने आपके साथ बिताए और उसको याद करते हुए आपके पर्सन ये सोचते हैं कि मेरी खुशियाँ भी ना इस इंसान से जुड़ी हुई है। और जैसे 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 ये मान लीजिए आप उनके करीब जाते जाएंगे या वो आपके करीब आते जाएंगे ना, तो खुशियों की जो लहर है ना उनकी लाइफ में एकदम से दौड़ जाएगी। मुझे ऐसा लगता है आपके पर्सन का जो गुजारा है आपके बिना नहीं चलने वाला। और स्पॉन्टेनिटी का कार्ड यहाँ पे आया है तो आप ये मत समझिएगा कि आपके पर्सन पुराना तरीका अपनाएंगे, नहीं, वो रास्ते अनेक हैं जो वो जानते हैं, जो यूनिवर्स उनके दिमाग में डाल रहा है, जो एंजल्स उनको भी तो गाइड कर रहे हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। दिल में बहुत सारी बातें चल रही, उथल पुथल हलचल मच रही। इस वक्त करंटली मुझे ऐसा लगता है वो आपके बारे में सोच सोच के सोच सोच के बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं और इस बात को इमेजिन करने से ही ज़्यादा वो खुश हो रहे हैं कि कैसे आने वाले कुछ टाइम में वो आपकी ओर आ करना आपको दिल अपना दे ही देंगे। दिल तो हमेशा से उनका आप ही के पास रह गया, बस वो तो चले गए, he walked away, they walked away, but दिल अपना यहीं छोड़ गए पीछे, जो कभी भी आपसे दूर नहीं जा सकता। Within the next few months आप खुद देख लीजिए, प्रूफ आपके सामने है। Next few months, next few days आपके लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल है। लेकिन जो भी आप चाहते हैं अपने गोल्स को आपको हमेशा प्रायोरिटी बना के रखनी है। फाइनेंशियली आप बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं और लव लाइफ आपकी बहुत ज़्यादा फ्लोरिश और ग्लो करने वाली है आने वाले कुछ टाइम में। और इस बार जो आप दोनों के बीच में शुरुआत होने वाली है उसकी जो दोबारा से नींव होगी वो पहले से ज़्यादा अच्छी, पहले से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। और यहाँ पे मुझे लग रहा है दोस्ती से शुरुआत होने वाली है, जैसे पहले भी हुआ था, लेकिन ये पार्ट टू है दोस्तों, ये सीक्वल है। यहाँ पे कुछ बहुत ज़्यादा बड़ा धमाकेदार होने वाला है। तो इस बात के लिए अपने दिल में हमेशा हमेशा थैंकफुल रहिए एंजल्स के लिए। एंजल्स को शुक्रिया अदा करिए। जब जब सुबह उठते हैं अपना पैर ज़मीन पे रखते ही आप एंजल्स को बोलिए thank you so much angels आज के दिन के लिए, thank you so much for all the love, ताकि आपका दिन जो है और ज़्यादा अच्छा और ज़्यादा ग्रेटफुल के साथ और ज़्यादा ब्लेसफुल भी हो जाए। आशा करती हूँ आपको रीडिंग पसंद आई होगी। जल्दी से SUBSCRIBE का बटन दबा दीजिए, लाइक ठोक दीजिए। एक चीज़ और बोलना चाहूँगी, न्यू रीडिंग का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, प्लीज़ जाके उसे चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। अभी रुकिए, अभी जाना नहीं है, कुछ लव मैसेजेस देख लेते हैं, उसके बाद आपको फ्री कर देंगे। जिसको जो भी काम है वो कराइएगा। प्लीज़ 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 लाइक कर दीजिए। You are my theme for a dream, देख लीजिए आपके बारे में सपना देखना, आपको सपने में देखना। You are a good and you are a good sport and even I am not.
Every heart beat belongs to you. देख लीजिए, आपके बारे में सपना देखना, आपको सपने में देखना इनके लिए बहुत बड़ी बात है। और आप इनकी दिल की जो धड़कन है, हर धड़कन में आपका नाम है। You are irreplaceable, आपको कोई रिप्लेस नहीं कर सकता। You know how to bring a smile on your face. इनकी खुशी आपसे है, मैंने बोला था ना, वो जानते हैं सिर्फ आप ही कर सकते हैं। You always seems to know when things aren't going great. I can see myself when I am with you. देख लीजिए, आप उनकी हमेशा प्रॉब्लम्स को समझ जाते हैं बोलने से पहले, और वो सिर्फ वही इंसान कर सकता है जो आपसे बेतहाशा प्यार करता हो बिना किसी सेल्फिश मोटिव के। आशा करती हूँ रीडिंग पसंद आई होगी आपको। जल्दी से लाइक का बटन दबाकर सब्सक्राइब करके इस वीडियो को प्यार देके ज़रूर जाइएगा। God bless you and love you all.